ओम शांति। देश विदेश से अनेक भाई बहनों के प्रश्न आए हैं। हमें बड़ी खुशी होगी अगर हम आपको संतुष्ट कर पाएँ। आइए सुनते हैं भाई बहनों ने क्या क्या प्रश्न किए हैं। पहला प्रश्न है रीता यादव जी का, यूपी आजमगढ़ से। पूछती हैं, हम जब योग करते हैं तो हमारा मन एकाग्रचित नहीं हो पाता, हम क्या करें? और सेम ऐसा ही प्रश्न है प्रियंका जी का जोधपुर से। पूछती हैं, मेरा कभी-कभी योग में मन नहीं लगता, ना ही कुछ अच्छे संकल्प आते हैं, भारीपन महसूस होता है, क्या करना चाहिए? देखिए, जब आप छोटे थे तो मन तो आपका पढ़ने का भी नहीं करता होगा, लेकिन फिर भी जब आप रोज़ रोज़ चार चार पाँच पाँच घंटे के लिए स्कूल जाते थे तो धीरे धीरे आपकी पढ़ने की प्रैक्टिस होती गई। और ये तो आपने सुना ही है, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। तो सेम सिचुएशन योग में भी है। पहले दिन बैठते ही हमारा योग नहीं लगता, पर आप योग में बैठें ज़रूर, एक घंटे का टारगेट लेकर बैठें और उस एक घंटे मैंने क्या-क्या सोचना है ये भी आप पहले से ही शेड्यूल तैयार कर लें। पाँच मिनट मैंने इस स्वमान को दोहराना है, पाँच मिनट ये वाली ड्रिल करनी है, सकाश देनी है। इस तरह से जब आप योग करेंगे तो निश्चित ही आपका मन एकाग्र हो जाएगा। और जब भी टाइम मिले दिन में बीच बीच में भी पाँच मिनट दस मिनट बाबा को याद ज़रूर करें, तो इससे आपको काफ़ी लाभ होगा। अगर ऐसे ही बैठ जाएं और मन में कोई संकल्प ही ना लेकर बैठें तो मन भारी होता है। तो आप इस विधि से योग लगाएंगे तो आपको लाभ अवश्य होगा। अभी अगला प्रश्न कृष्णा जी का हुगली वेस्ट बंगाल से। पूछती हैं, बाबा के घर से जुड़े हुए छः साल हो गए, मेरा एक रोग ठीक होता है दूसरा लग जाता है, दूसरा रोग ठीक होता तीसरा रोग लग जाता, ये मेरे कर्म भोग खत्म क्यों नहीं हो रहे? इसके लिए आपको कर्मों की गति को ध्यान से समझना होगा, जो कि अक्सर बाबा समझाते हैं। ये तो आपने सुना ही होगा, जैसा करते हैं वैसा फल मिल जाता। तो ज़रूर हमसे कुछ ऐसा गलत हुआ होगा जिसका फल आज ऐसा मिल रहा है। तो अब ना तो हमें पता और ना ही आपको याद कि आपसे कितने ऐसे विकर्म हुए हैं। इसलिए ये प्रश्न तो करना ही छोड़ दो कि ये बीमारी इतनी क्यों आती है, इसका सोल्यूशन क्या है। ये मत कहो कि मुझे बीमारी क्यों आती है, आप ये सोचो मुझे करना क्या चाहिए। आपको बता देते हैं, जो जन्म जन्म से पापों का बोझा सिर पर चढ़ा हुआ है, आज भी मुरली में बाबा ने कहा, या तो उसे योग से चुकतू कर लो या सजाएं खाकर। तो इसका मतलब आपका योग कम है। जितना भी करते हो उससे कम से कम दो गुना योग ज़्यादा शुरू कर दो। देखो, काम तो योग से ही चलेगा। हाँ, हम आपको विधि बता सकते हैं, आप हमारे ग्रुप में ऐड होकर के योग का चार्ट प्राप्त कर सकते हो। अगला प्रश्न रचना जी का लखनऊ से। वो पूछती हैं कि मेरे पति को मेरे खिलाफ कर दिया गया है, वो मुझ पर भरोसा नहीं करते, एक साल से मायके में हूँ, कोई भी मिलने तक नहीं आया, उपाय बताइए। देखिए, अगर आप सच्चे हैं तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाएं, उन्हें आपको स्वीकार करना ही पड़ेगा। लेकिन इसके साथ अपनी जांच भी ज़रूर करो। अगर आपसे कहीं गलती हुई है तो ये तो आप ही जानते हो, उसका आपको प्रायश्चित करना तो पड़ेगा। आपको योग की एक विधि भी बता देते हैं, आप वो भी ज़रूर करें, सब बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अब स्क्रीन पर जो आप नंबर देख रहे हैं, इस नंबर पर मैसेज करके हमसे योग का चार्ट प्राप्त करें। और हो सकता है ये अकाउंट आपका इस जन्म का ना होकर पिछले जन्म का हो, तो आप योग में अपने पति का चित्र सामने लाकर उनसे क्षमा याचना करें कि जो भी हुआ है जाने अनजाने में, मेरे से जो भी गलतियां हुई हैं मैं उन्हें स्वीकार करती हूँ, फिर ऐसा नहीं करूँगी। और साथ में एक स्वमान उनके लिए भी लें और अपने लिए भी कि मैं बहुत महान आत्मा हूँ और वह भी एक महान आत्मा है। इसको योग में बैठकर बार-बार दोहराएं तो ज़रूर परिवर्तन होगा। अगला प्रश्न विजयश्री जी का, पूछती हैं, can you please give some techniques for soul consciousness, अर्थात आत्माभिमानी स्थिति में स्थित होने की विधि क्या है। आप दिन में बीच-बीच में अपने आप को शरीर से अलग होकर देखने का अभ्यास करें, बार-बार अनुभव करें, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ। खुद को शरीर से न्यारा अनुभव कर अपने सामने अपने ही शरीर को सोता हुआ देखें। ऐसा अभ्यास दिन में कई बार करें। अगला प्रश्न बीके कटोच जी का, पूछते हैं, बहन जी मुझे बैंक का लोन है, अगर किसी भी टाइम मैं शरीर छोड़ जाऊं तो क्या होगा, मुझे विस्तार से बताइए, मुझे फिक्र लगी रहती है, प्लीज़ इसका जवाब चाहिए। ध्यान से सुन ले वे भाई बहनें, जो ये सोचते हैं इससे अच्छा तो हम दुनिया छोड़ दें, ये शरीर छोड़ दें, हम बहुत दुखी हैं और दुख से पीछा छुड़ाने के लिए मरने को तैयार हैं।
वह समझ लें दुख का सामना तो करना ही पड़ेगा, तब वह पीछा छोड़ेगा। दुख से जितना दूर भागेंगे वह उतना आपके पीछे भागेगा। मरने के बाद तो आत्मा इससे भी ज़्यादा दुखी होती है। शरीर में रहकर फिर भी परिवार, रिश्तेदार सभी साथ में हैं, लेकिन मरने के बाद तो कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ आप और आपका दुख। ऐसों के लिए ही कहा जाता है भटकती हुई आत्मा। ऐसा बनने का तो कभी भी सोचना ही नहीं। जो व्यक्ति जितना शक्तिशाली होता है उतना उसके सामने बड़ी परिस्थिति आती है, बड़ा संकट आता है। इससे जान लो कि आप तो बहुत शक्तिशाली हो और मुझे हैरानी है आप डर कैसे गए। आप शक्तिशाली, आपका पिता सर्वशक्तिवान शिव, तो ऐसे कमज़ोर विचार कभी अपने मन में नहीं आने देना। बार बार यही दोहराओ, मैं सर्वशक्तिवान की संतान हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, मैं सर्वशक्तिवान की संतान हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। और जो भी दूसरे ऐसे भाई बहन हैं वो भी यही बातें ध्यान से सुन लें और इस स्वमान को अपना मन में पक्का कर लें, मैं सर्वशक्तिवान की संतान हूँ, मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ। अगला प्रश्न लीला जोशी जी का यूएसए से पूछती हैं, मैं रोज़ योग भी करती हूँ, मुरली भी सुनती हूँ, आप मुझे ये बताएं बाबा से मिलन का बहुत अच्छा एहसास कैसे प्राप्त हो, मुझे इसके लिए क्या करना होगा, प्लीज़ मेरा मार्गदर्शन कीजिए। आप हर घंटे कुछ सेकंड के लिए अपने मन के ट्रैफिक को रोक लें और मुरली की कोई भी एक बात याद कर लें और वह सवेरे ही सोच लें कि आज मैंने किस पॉइंट पर अभ्यास करना है। तो फिर जब भी आप योग में बैठेंगे तो आपको बहुत अच्छी अनुभूति होगी। पर हर घंटे एक सेकंड के लिए, दो सेकंड के लिए ये अभ्यास ज़रूर करें। अगला प्रश्न है मोनीरुल जी का, पूछते हैं दीदी मेरी एक प्रॉब्लम है, कृपा करके मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दीजिए, कोई सॉल्यूशन कोई तरीका बताएं। मेरी तकलीफ़, मेरी परेशानी, टेंशन हर चीज़ का एक ही कारण है, मेरी वाइफ। मैं ज़िंदगी से तंग आ चुका हूँ, सहन नहीं हो पा रहा है, कोई तरीका बता दे प्लीज़। देखिए, पति पत्नी का कोई पिछले जन्म का लंबा हिसाब किताब होता है, तब जा कर के वो इस जन्म में पति पत्नी बनते हैं, और वह हिसाब किताब अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी।
आपको नज़र आ रहा है कि इनके कारण आप आज दुखी हो, तो ज़रूर ये पहले आपके कारण दुखी हुए हैं, तो आज वे अपना हिसाब ले रही है। तो आपको तो खुशी खुशी चुकतू करना चाहिए, आप पीछे क्यों हट रहे हैं? अब तो आपको भगवान साथी के रूप में मिल गया है, अब उसका हाथ पकड़कर आप खुशी खुशी इनका जो देना है वह बाबा से लेकर देते रहो। बाबा से शक्तिशाली किरणें लेकर इनके ऊपर डालते रहो और मन ही मन इनसे क्षमा याचना भी करते रहो, माफ़ी मांगते रहो। अगला प्रश्न साक्षी जी का दिल्ली से पूछती हैं, दीदी अमृत वेले योग आंख बंद करके करना चाहिए या आंखें खोल कर? देखो, जिस तरह पढ़ना होता है तो क्या कहते हैं कि ध्यान लगाकर पढ़ना है। ड्राइविंग करते हैं तो कहते हैं ध्यान से गाड़ी चलाओ, और आप एक तरफ कहते हैं कि योग ध्यान करते हुए आंखें बंद कर सकते हैं क्या? आप बताइए, जिन चीज़ों में ध्यान लगाने की ज़रूरत होती है क्या उनमें आंखें बंद कर सकते हैं? उसमें तो और ही अटेंशन देना पड़ता है। योग में भी अगर आप आंखें बंद कर लेंगे तो नींद आने के चांस ज़्यादा रहेंगे, इसलिए कोशिश ये कीजिए कि आंखें खोल कर ही योग हो। फिर भी जैसी आपको अच्छी अनुभूति हो। अगला प्रश्न कृष्णा जी का केरला से, उनका क्वेश्चन है, how to wake up early without dizziness और sleep in the day, feel energy without any day sleep. अर्थात दिन में बिना नींद किए हम सवेरे जल्दी कैसे उठ सकते हैं, वो भी एनर्जी फील करते हुए। इसका तो एक ही उपाय है कि सवेरे जल्दी उठने से पहले आपको एक मेहनत और करनी पड़ेगी, रात को जल्दी सोने की। अगर आप रात को नौ बजे सो जाते हैं तो सवेरे जल्दी उठने की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। कोशिश तो करो दिन में आधा घंटा रेस्ट अगर कर सको, नहीं तो दिन में पाँच पाँच मिनट मेडिटेशन करते रहो, उससे भी आपको काफ़ी लाभ होगा। ओम।